नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 33 इयर्स है और ये एक फीमेल का पाम है और हाउसवाइफ है। ये फ़िलहाल विदेश में रह रहे और इनके कोई मेजर सवाल नहीं है, केवल कितनी वेल्थ जमा होगी ये सवाल है। और ये एक ऐसा प्रश्न है कि जो यूट्यूब पर देना मैं पसंद नहीं करता, क्योंकि एक समय मैं ये सारी चीज़ें डिस्कस करता था, पर कंट्रोवर्सी होने के बाद मैंने छोड़ दिया। अब इस पाम को देखें तो यहाँ पर चंद्र पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है, तो ऐसे लोगों को बातें करने का शौक ज़्यादा होता है। एक सीधी रेखा भी बन रही है धनुषाकार, तो व्यक्ति समझदार होता है और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ता है। ये पाम एक तरह का रेक्टेंगल और स्क्वायरिश दोनों है, यानी दोनों तरह के गुण होंगे, बोलकर बैठकर काम करने की भी और मेहनती भी होंगे। फर्स्ट फैलेंज नुकीला कम है तो इधर उधर ध्यान भटकता होगा, और सेकंड फैलेंज थोड़ा सा कम है, यानी लॉजिक के साथ बात करने में आज भी इनको कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रॉब्लम होता होगा और कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर व्यक्ति का रहता है जब ये मांसल नहीं होता। फर्स्ट उंगली बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना अच्छी खासी होती है और इनकी सूर्य की उंगली बहुत बड़ी है। ऐसे लोग जीवन जीते हैं, चाहे पैसा जीवन में हो ना हो, कैसी भी लाइफ रही, जीवन का आनंद लेते हैं जिनकी सन उंगली बड़ी होती है। एक तो ये चीज। सेकंड, ये लोग हिम्मती स्वभाव होते हैं, जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो ऐसे लोग ले सकते हैं। इनकी छोटी उंगली थोड़ी सी छोटी रह रही है, फर्स्ट फैलेंज तक नहीं पहुंची, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति कमज़ोर होता है। और उंगलियां छोटी है तो फास्ट निर्णय लेने वाले होते हैं और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। और फैलेंज थोड़े से बड़े हैं तो थोड़ी सी एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होंगी इनकी। अब इनका काफ़ी क्लियर क्लोजअप है मेरे पास, उस पर चलते हैं। बुध पर्वत पर आपको बारीक बारीक रेखाएं दिख रही है और एक लाइन कट करते दिख रही है। एक यहाँ पर इस केतु क्षेत्र में एक स्टार हो दिख रहा है और सेम यहाँ पर भी ट्रायंगल और बहुत कुछ दिख रहा है। अगर ये मिस्ट्री साइंस में कोई नॉलेज लेना चाहे तो अच्छा खासा ये नॉलेज ले सकते हैं और उस विद्या से अगर ये कमाना भी चाहे तो ऐसे भी संकेत इनके हाथ में है।
ये एक नई चीज़ दिखी, इसके लिए मैंने इस पर कंसंट्रेशन किया। और बुध पर्वत अच्छा है तो स्पष्ट वक्ता होता है, वाणी अच्छी होती है, बिजनेस सेंस होता है, कॉमर्स और आर्ट्स का स्टूडेंट भी रहा तो साइंस और टेक्नोलॉजी की नॉलेज होती है। अब इनके सन माउंट पर पहले तो ध्यान गया यहाँ पर, ये अगर थोड़ी सी भी ऐसे मुड़ जाता तो ये शनि वलय हो जाता, तो ये गधा मजूरी कराता, यानी गधे की तरह व्यक्ति मजदूरी करते रहता है। पर इनके नसीब बहुत अच्छे हैं, ये यहाँ से चलकर ऐसे जा रहा है तो ये बन गया शुक्र वलय। एक और शुक्र वलय इनके हाथ में यहाँ पर बना हुआ है और एक बहुत बड़ा स्टार इनकी सन रेखा पर बना हुआ है और क्लियर कट स्टार है और इसकी एक शाखा दोनों शुक्र वलयों को टच कर रही है। ऐसे लोग जन्म लेते ही परिवार संपन्न बनता है और जब ससुराल में आते हैं तो ससुराल भी संपन्न बनता है। पर ये महिला का हाथ है तो अगर इनके पीहर में शुभ साइन नहीं होगी किसी के हाथ में तो हंड्रेड परसेंट वहां पर धन कम हो गया होगा। तो मेरी इनको सलाह, अगर इस तरह की स्थिति होगी तो एक जो हम देवी के लिए सिंदूर यूज करते हैं उसको थोड़ा सा गाढ़ा घोल करके एक अच्छा सा कपड़ा ब्रांडेड कंपनी का जो 40-50 साल तक चले, ऐसे कपड़े पर दोनों पैरों की छाप लेकर तिजोरी में रखने को कहिए और उनके घर पर जाकर ये काम करना, पीहर में जाकर। और अगर उनका बिजनेस हो तो उसमें कोई ना कोई शेयर रखने की बात करिए तो वहाँ पर धन कम नहीं होगा, क्योंकि ये बहुत शुभ साइन है। फिश साइन के बाद की मैं शुभ साइन इसको मानता हूँ मैं। तो एक संकेत ये है। दूसरा बेस्ट पार्ट ये है, ये बनने वाला फ्लैग साइन जब किसी व्यक्ति के हाथ में होता है, अब ये महिला एक गृहिणी है तो ये सारे बेनिफिट इनके हस्बैंड को ट्रांसफर होते हैं। ये विजय दिलाती है कहीं पर भी, चाहे वो धर्म का मामला हो, चाहे पैसे का मामला हो, हर जगह। यानी ये एक तरह से काफ़ी शुभ पाम है। ये व्यक्ति को विजय प्राप्त होती है। अगर ये स्क्वायर कंप्लीट होता होगा तो ये बहुत बड़ा इंटरनेशनल लेवल का कामकाज इनके हस्बैंड का होगा और इनके हस्बैंड के हाथ में भी बहुत बड़ा स्क्वायर साइन था। पर इस फोटोग्राफ में ये ये लाइन पता नहीं चल रही, ये जॉइंट हो रही है कि नहीं। अगर ये स्क्वायर बनेगा तो बहुत बड़ा लाभ होता है और अपनी आय से अधिक अच्छी तरह ये लोग रहते हैं। आसपास के लोगों को लगता है इनके जीवन में खूब पैसा है। इस तरह का माहौल इनके जीवन में बनता है और ये इंटरनेशनल लेवल का टच लाता है।
यहाँ पर एक सुंदर सा ट्रायंगल भी बना हुआ है। जब इस तरह का ट्रायंगल बनता है तो व्यक्ति आम लोगों से ज़्यादा संपन्न भी होता है और मन की सारी इच्छाएँ पूरी होती है। इस तरह का ट्रायंगल एक यहाँ पर भी है। तो ये सारे शुभ साइन इनके हाथ में है और सन माउंट पर जितने शुभ साइन उतना जीवन सफलता वाला। मैं माइनस पॉइंट पर भी आऊँगा, ये तो प्लस पॉइंट की बात कर रहा हूँ। पामिस्ट्री में एक साइन से सब कुछ नहीं होता। ये जब साइन होती है तो व्यक्ति मल्टीपल प्रॉपर्टी का धनी बनता है। यहाँ पर अच्छी खासी विद्या रेखा है, पर साथ में दो रेखा है, तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है, पर लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं, पर ऐसे लोगों को अपने उस ज्ञान पर घमंड भी रहता है, ये भी देखा गया है। शनि पर्वत पर देखे तो मुझे कहीं ना कहीं स्क्वायर साइन नजर आ रही है। यहाँ पर ये व्यक्ति को पुश्तैनी जमीन जायदाद का लाभ देती है। एक स्क्वायर साइन यहाँ पर भी नहीं, यहाँ पर नहीं है। और कंटिन्यू चलने वाली फेट लाइन है तो कंटिन्यू इनकम जीवन में आती रहेगी और ज़्यादातर चांस है इनके विदेश से ही धन प्राप्ति के। तो उनकी रेखा सूर्य पर्वत की ओर देख रही है। एक तो चीज़ ये हो गई। शनि पर्वत फ्लैट है तो आलस क्या होता है व्यक्ति को पता ही नहीं होता, और थोड़ा सा उभार यहाँ पर है तो सुबह उठने में हंड्रेड परसेंट थोड़ा सा आलस्य आता होगा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ज़रूर आलस्य आता होगा। और जब एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये एक तरह से सीढ़ी नुमा भी बनता है, तो बुढ़ापे में और ज़्यादा समृद्धि के चांसेस बनते हैं। स्टेयर केस टाइप की सिचुएशन बनती है, तो ऐसे लोगों का बुढ़ापा भी काफ़ी उत्तम जाता है। ये चार लाभ कराती है, पॉलिटिकल लाभ, सरकारी लाभ, ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला बनता है, और जो भी कार्य करता है वह व्यक्ति बड़े स्तर का करता है, चाहे मैनेजमेंट में चला जाए, मैनेजर बने या खुद का भी काम करे तो बड़े स्तर का होता है। तो किसी को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक। इनका जुपिटर माउंट भी काफ़ी सुंदर है और उस पर भी देखे तो एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल इनकम के स्रोत क्रिएट होते हैं। पामिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस होते हैं उसमें इंटरेस्ट जाता है, धार्मिकता होती है। ये इतने सारे लाभ और सेवाभावी भी होते हैं। तो चार तरह के लाभ हंड्रेड परसेंट प्राप्त होते हैं ऐसे लोगों को। सेकंड देखे तो कंटिन्यू यहाँ पर बुढ़ापे में अच्छी खासी लाइनें चल रही है, तो ये बुढ़ापे में बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेंगे ऐसा इनके हाथ से लग रहा है। अंदरूनी मंगल बहुत अच्छा नहीं है। जब इस तरह का अंदरूनी मंगल हो तो शरीर की ऊर्जा उतनी अच्छी नहीं होती जैसी होनी चाहिए, और पैंतीस चालीस के आते आते कोई ना कोई डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर इस तरह की कोई ना कोई कमजोरी यानी दवाइयों का सहारा लेना पड़ता है, डेली दवाई लेने का। तो ये एक थोड़ा सा माइनस पॉइंट है, अगर दबता होगा तो, और अगर दबता नहीं होगा तो शरीर की एनर्जी मध्यम टाइप की रहेगी। भारी मंगल बहुत ही ज़्यादा उज्जवल है। इस तरह का मंगल पर्वत हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हिम्मती होता है, प्लस संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है और जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। अब इनके चंद्र पर्वत पर भी बहुत कुछ है। एक तो ये रेखा, ये व्यक्ति को यात्रा कराती है। यहाँ पर आपको ट्रायंगल दिख रहा है, ये ट्रायंगल विदेश से धन प्राप्ति के योग बनाता है। या तो व्यक्ति कवि बनता है या विदेश से धन प्राप्त करता है। एक जाने वाली लाइन है, ये शो करती है व्यक्ति के जीवन में विदेश सेटलमेंट या विदेश आना जाना। एक यहाँ पर फिश साइन बन रही है, ऐसे लोगों के शरीर में एनर्जी ज़्यादा रहती है और ऐसे लोगों के जो संतान होते हैं ये भी बुढ़ापे में यानी पढ़ाई करने विदेश जाते हैं या कमाने के लिए विदेश जाते हैं और फिर इनका आना जाना बच्चों के आसपास होते रहता है। तो ये इस तरह की साइन इनके हाथ में है और शरीर में एनर्जी भी देती है। चंद्र पर्वत थोड़ा सा दबा हुआ है तो बातें करने का शौक ज़्यादा होगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं पर होगा ज़रूर। और एक लाइन ऐसी है जो यहाँ से निकल रही है, ये हाजमे का प्रॉब्लम देती है। यहाँ पर मैंने कहीं पर स्टार भी देखा था, हाँ यहाँ पर जब चंद्र पर स्टार होता है या तो पेट खराब करता है या सरकार की तरफ से सम्मान मिलता है। यहाँ पर मनी ट्रायंगल भी काफ़ी उत्तम तरीके से चल रहा है और इस मनी ट्रायंगल में भी ये क्रॉस बना हुआ है। इसका मतलब होता है व्यक्ति के जीवन में अचानक धन लाभ। बहुत बड़े धन लाभ तो नहीं होते पर लाखों में जरूर होते अचानक, और ये कई बार मौके मिलते धन लाभ के, इस तरह के धन लाभ के। और चंद्र पर्वत मैं ये नहीं कहूँगा बहुत अच्छा है, मध्यम टाइप का है। शुक्र पर्वत काफ़ी अच्छा है। इस तरह का शुक्र पर्वत वाला कपड़े अच्छे पहनता है, अच्छी तरह रहता है, लाइफस्टाइल अच्छी रहती है, खुद का प्रेजेंटेशन अच्छा रहता है। तो ये एक बेस्ट चीज़ है इनके हाथ में। अब इनकी हृदय रेखा पर चलते हैं। हृदय रेखा पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है। अब जुपिटर से स्टार्ट होती है तो व्यक्ति भरोसे लायक होता है, किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से याद करके देकर आएगा। और एक स्क्वायर साइन भी है जिसका जिक्र रह गया। इस तरह की स्क्वायर साइन वाला व्यक्ति भी सच्चाई पसंद इंसान होता है, उसे झूठ पसंद नहीं आता।
और यहाँ पर भी ट्रायंगल है। अब वापस हम हृदय रेखा पर आते हैं, भरोसे लायक बनाती है, प्लस यहाँ पर बहुत सारी लाइनें डबल होकर चलती है। तो ऐसे लोगों को रोना बहुत जल्दी आता है, कई बार बाथरूम में रोते हैं, थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हुई तो इनके आंखों में से आंसू तुरंत आते हैं। और ये ज़्यादातर महिलाओं के जीवन में मैंने देखा है। और झंझटों भरा जीवन रहता है इस तरह की हृदय रेखा वाले व्यक्ति का। और ये लगभग शुरुआत हो रही है इस तरह की डबल हार्ट लाइन की लगभग चौंतीस के आसपास से। तो जीवन झंझटों भरा रहेगा, यानी ऐसी कोई बहुत ज़्यादा झंझटें, काम के प्रति झंझट कहो या डे कोई ना कोई विषय सब्जेक्ट निकलते रहता है, फ्रीनेस नहीं मिलती, व्यक्तिगत जीवन अपना जी नहीं पाता व्यक्ति, दूसरों के लिए जीता इस तरह का एहसास होता है। तो ये इस तरह की हृदय रेखा और ये अप टू एंड तक इसी तरह डबल चल रही है। और ये जो लाइनें होती है ये माँ बाप का ख्याल रखने वाले लोग होते हैं या सास ससुर का ख्याल रखने वाले लोग होते हैं। और ये लाइनें होती है, ये फ्लर्ट लाइनें होती है, व्यक्ति कितना भी दुखी हो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो यहाँ पर कहीं ना कहीं कंजेशन दिख रहा है। तो ये पीरियड व्यक्ति का असमंजस्य वाला रहता है और ये पीरियड होगा लगभग तेईस चौबीस के आसपास से लेकर ये उम्र होगी अट्ठाईस तक, थोड़ा सा असमंजस्य वाला पीरियड इनके जीवन में रहा होगा। उसके बाद ये रेखा चली और ये सीधी चलकर आगे बढ़ रही है। और ये रेखा अगर ऐसे काटती होगी तो ये अलग मतलब हो जाता है, और ये रेखा अगर माइंड लाइन से निकलती होगी तो ऐसे लोग लेखन कार्य में एक्सपर्ट होते हैं। पर ये अगर इस तरह से काट लेती है तो अलग चीज़ हो जाती है। अब इनके जीवन रेखा पर चले तो जीवन रेखा पर लगभग 28 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा और उसी पीरियड में कोई यात्रा भी हुई होगी। उसके बाद एक 31 के आसपास रेखा काट रही है, एक 32 के आसपास एक रेखा ने यात्रा रेखा शो हो रही है, और 31 से लेकर ये 40 तक एक यव साइन बनी है। अब ये शारीरिक रूप से कभी पेट की भी तकलीफ दे सकती है। सेकंड, कहीं ना कहीं ऐसा फील होगा जैसे जीवन को किसी ने लगाम से बांध के रखा है।
खुलकर बढ़ने नहीं मिलता, इस तरह की फीलिंग व्यक्ति को आती है। और ये इकतीस से लेकर लगभग इकतीस या उसके पहले से ही समझो आप, तीस के आसपास से लेकर चालीस साल तक इनके हाथ में यह साइन है। ये कोई ना कोई जॉइंटिस का भी शिकार बन सकते हैं या पेट से रिलेटेड व्याधि इनको आ सकती है या आ गई होगी। सेकंड चीज, जीवन बंधनपूर्ण लगता है, जैसे किसी ने घोड़े को लगाम जैसे हम लगाते हैं और घोड़ा कहीं ना कहीं कंट्रोल में रहता है, तो वैसा जीवन में भी कंट्रोल जैसी फीलिंग आती है, किसी ने जीवन को पकड़ के रखा है, इस तरह की फीलिंग आती है। अब ये तो हो गया माइनस पॉइंट। बत्तीस के बाद उम्र लगभग चौंतीस के आसपास एक छोटी सी राहु रेखा काट रही है, एक पैंतीस के आसपास छोटी सी राहु रेखा काट रही है, उसके बाद थर्टी एट के आसपास राहु रेखा काट रही है, उसके बाद फोर्टी वन के आसपास राहु रेखा काट रही है और इसी पीरियड में एक ट्रायंगल भी शो हो रहा है। तो इस पीरियड में दो से तीन प्रॉपर्टी भी ये खरीद सकते हैं, लगभग बत्तीस से लेकर अप टू पैंतालीस तक। फिर उसके बाद फोर्टी टू को एक ऑफशट ऑफशूट है, यानी बयालीस तक ये दो से तीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं या उससे ज़्यादा भी। उसके बाद एक ऑफशूट और निकल रहा है फोर्टी टू के बाद लगभग फोर्टी फाइव के आसपास, और इसी पीरियड में एक छोटी सी राहु रेखा भी काट रही है। और उसके बाद ऐसी कोई राहु रेखा नहीं है, ये राहु रेखा है पर ये काफ़ी लंबी है, बारह साल के बाद, यानी फोर्टी फाइव और बारह यानी फिफ्टी सेवन के आसपास एक राहु रेखा काटी है और उसके एक दो साल के बाद एक ऑफशूट है। और ऐसे ट्रायंगल यहाँ पर बहुत से छोटे-छोटे बन रहे और बहुत सारे ऑफशूट है। तो प्रॉपर्टी के मामले में तो ये काफ़ी धनी सिद्ध होंगे, क्योंकि यहाँ पर भी अच्छी खासी ट्रायंगल बना हुआ है, अप टू यहाँ तक ट्रायंगल बने हुए हैं। तो ये प्लस पॉइंट भी है इनके जीवन में। और जीवन रेखा उत्तम तरीके से चलकर आगे बढ़ रही है और ये घुमाव ले रही है। तो ऐसे लोग पारिवारिक सोच वाले इंसान रहते हैं, परिवार के प्रत्येक व्यक्ति से टच रखते हैं और कहीं बाहर भी गए तो दो पांच बार घर में फ़ोन करेंगे, इस तरह की मानसिकता इनकी पाई जाती है। अब इनकी धन रेखा को देखें तो ये शुभ साइन वाला पाम है, तो इस तरह की धन रेखा भी व्यक्ति को ग्रोथ देती है। यहाँ पर एक कट आया, ये उम्र होगी लगभग उस समय 26 या 25 के आसपास। उसके बाद एक कट 31 के आसपास आया उसके बाद एक छोटा सा कट छत्तीस, साढ़े छत्तीस के आसपास है। एक इन्वेस्टमेंट है, ये उम्र होगी लगभग थर्टी नाइन, फोर्टी के आसपास, बड़ा इन्वेस्टमेंट है। और ये भी लाइन लगभग इन्वेस्टमेंट की है। अगर ये लाइन इन्वेस्टमेंट की नहीं होगी तो इस पीरियड में इनको फोर्टी फोर के आसपास कोई आर्थिक नुकसान भी जा सकता है। और उसके बाद एक दो साल अच्छे नहीं जाएंगे और उसके बाद वापस इनकी दुनिया आगे बढ़ेगी और उसके बाद ये लाइनें है ही ऑलरेडी, और यहाँ पर बहुत सारी लाइनें जा रही है। तो बुढ़ापे तक इनकम का कोई प्रॉब्लम नहीं है इनके जीवन में। और यहाँ पर अगर ये ट्रायंगल बनता होगा तो व्यक्ति गूढ़ रहस्यों के प्रति बहुत ज़्यादा जागरूक होता है और कर्मकांड कहो या तांत्रिक विद्या, अब ये पॉजिटिव हाथ है तो नेगेटिव तंत्र मंत्र में ध्यान नहीं जाएगा, पॉजिटिव तंत्र मंत्र में इनका ध्यान जाएगा अगर ये ट्रायंगल यहाँ पर कंप्लीट होता होगा तो। तो ये सारी चीज़ें इनके हाथ में दिख रही है। आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।